नमस्कार मित्रों, वनवासी समाज की वीरता की गाथाओं पर एक श्रृंखला मैंने शुरू की। पंद्रह नवंबर जनजातीय गौरव दिवस के अवसर पर। और आज इस श्रृंखला में हम एक विलक्षण योद्धा की चर्चा करने जा रहे हैं। आपका नाम मर्री कामैया। मर्री कामैया जी का जन्म गरुड़ापल्ली, विशाखापट्टनम, जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है। नई राजधानी भी प्रस्तावित है। जी का इनका निधन पाँच मई उन्नीस सौ उनसठ, फिफ्थ मई 1959 में हुआ था। आप आंध्र प्रदेश के वन क्षेत्र से निकले एक विलक्षण योद्धा थे। आपका नाम मर्री कामैया था। आपने 1930 के दशक में विशाखापट्टनम ज़िले में अंग्रेज़ों की लूट और शोषण का विरोध प्रारंभ किया। उनके इस विरोध के कारण अंग्रेज़ इस वन क्षेत्र पर सात वर्ष तक कब्जा नहीं जमा पाए। लोगों के मौलिक अधिकारों को लेकर सशस्त्र युद्ध सशस्त्र युद्ध कर छोड़ने वाले, छेड़ने वाले इस क्रांतिवीर को अंग्रेज़ों ने अंततः 1940 में 1940 में गिरफ़्तार कर लिया और असहनीय यातनाएँ दी। उन्हें कई दिनों तक खाना नहीं दिया गया। ये तो सामान्य सी यातना है, लेकिन इससे ज़्यादा वो यातना देते थे। उनके साथ पशुवत व्यवहार किया जाता था। जितना ही बड़ा स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, उतना ही बड़ा, उतनी ही बड़ी प्रताड़ना। पाँच मई उन्नीस सौ उनसठ को इस वीर सपूत ने अपने प्राण त्याग दिए। क्यों त्यागे? ताकि आने वाली जनरेशन सुखी रहे। और स्वतंत्र भारत में जब हम ये देखते हैं कि स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों की जयंतियों पर केवल छुट्टियाँ सरकारें कर देती हैं, लेकिन क्या वैल्यूज़ नेक्स्ट जनरेशन को हम दे पा रहे हैं? मेरा तो मानना है कि स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के नाम पर छुट्टियाँ बंद हो जाएँ। उस दिन कुछ कार्यक्रम हो जगह जगह, हर व्यक्ति को कुछ न कुछ इंसेंटिव हो कि वो करे और ऐसे व्यक्तियों को समाज में सम्मान मिले जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों या जिन्होंने भारत के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान दिया, उनके वैल्यूज़ को प्रोपगेट करते हैं, समाज में फैलाते हैं। धन्यवाद।